दोस्तो 27th of Jan शैनाजगिल का बर्डे है यानि 27 जनवरी को हम शैनाजगिल के बर्डे को सैलिबरेशन करते हैं हमने पिछले साल पहले सधार के बर्डे को सैलिबरेट किया था 12 दिसंबर में फिर उसके बाद से 27 जैन में शेनासगिल के बर्डे को हमने बहुत अच्छी तरीके से सेलिबरेशन किया था। केक वगेरा कट किये थे हमने अपनी दिवान की दिखाई थी। तो कुछ इस तरीके से ही 27 जैन में हमें शेनासगिल के बर्डे को सेलिबरेट करना है। यादे शनास गिल का वर्ड शनास गिल का कहना था कि आप इतने केक मत भीजिए इस से अच्छा ये है कि आप उन केक को या फिर उसके बदले में कुछ और सामान गरीबों में दे दीजिए हमने इस बार सिदार्ग के बड़े पर भी कुछ ऐसा ही किया था 12 दिसंबर में हमने काफी सारे गरीबों को खाना खिलाया जिनको जरूरत है उनकी जरूरतों को हमने पूरा किया काफी अच्छे अच्छे हमने काम किये धेर सारे हमने जगह जगह प्लैंट्स भी लगाए पौधे जगह जगह हमने लगाए जो कि एक अच्छी बात होना चाहिए ये काम ऐसा है कि जिन्दगी में भी और जिन्दगी के बाद भी काम आता है यानि कि डबल डबल हमें इसका benefit मिलता है हमें benefit उससे नहीं होगा कि केक हमने deliver कर दिया शनास गिल को भेज दिया शनास गिल already उसके पास केक होता है वो सब गरीबों में बाख देते हैं मगर फिर भी वो काम हम शनास ना करके वो काम हम खुद कर दें तो क्या होगा सोचो कितना अच्छा लगेगा उपर वाले को भी हमें भी सद्धार्त को भी और साथ में शनास गिल को भी है ना आप अपनी दिवान की कुछ इस तरी कैसे दिखाओ शनास गिल के बड़े पर हमारी बड़ी प्लैनिंग ये है कि हम गरीबों को खाना खिलाएं जिनको जरूरत है उनकी जरूरतों को पूरा कर दें अपनी पॉकेड मनी के अकॉर्डिंग ली जितनी आपकी जेब गवारा करती है उस एकॉर्डिंग आप डोनेशन कर सकते हैं साती सात में कुछ प्लैंट्स भी लगा सकते हैं आप किसी को पोधे डोनेट कर सकते हैं या फिर आप आप अपने घर पे भी लगा सकते हैं पोधे हर घर में होने चाहिए क्योंकि ये हर्याली है और भाई हर्याली जितना होगी उतना ही हमारी लिए benefit है क्योंकि हमें ज्यादा से ज्यादा oxygen मिलता है जिसके चलते हम ज्यादा तर मेहनत करें इन सब कामों के उपर शनास गिल का birthday हम अच्छे से celebrate करें आप जो भी काम करें आप चाहें वीडियो बनाना चाहें तो वीडियो आप बना सकते हैं फोटो वगेरा क्लिक कर सकते हैं इसमें कोई इशू नहीं है बट हाँ थोड़ा सा आपको इन सब चीजों को ध्यान रखते हुए करना होगा कितना अच्छा लगेगा कि शनास गिल के birthday पर जरूरत मंदों की जरूरत पूरी होती है आप जरूरी नहीं है कि शनास गिल के birthday पर ही वैसे भी आप अपनी life में मुझे उम्मीद है कि आप करते हुए आए हैं और आगे भी करते रहेंगे अगर हमारे पास अच्छा है पैसा वैसा सब कुछ बढ़िया है हमारे पास तो हम अपने accordingly लोगों की help कर सकते हैं अभी तक जिस तरीके से हमने help की है आगे भी ये processor हमारा पूरी तरह से जारी रहेगा मुझे अमीद है कि आप शनास गिल के birthday को कुछ इस तरीके से celebrate करेंगे और ये बात social media में बहुत तेजी के साथ में फैल रही है जितना हो सके आप उतना जादा से जादा वीडियो को शेयर करें और लोगों को भी बताएं कि हमें इस तरीके से करना चाहिए ये जरूरी नहीं शनास गिल के birthday पर या आप अपने खुद के birthday पर भी कर सकते हैं अपने family members के birthday पर भी ये काम कर सकते हैं कि काना चाहूंगा